मुझे ये OnePlus का स्पेशल टाइप का बॉक्स पैक मिला हुआ है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये special reviewers kit box pack है और इसके अंदर है दो प्रोडक्ट्स। ये देखिए, ये है OnePlus 11 5G और ये है OnePlus Buds Pro 2। चलिए सबसे पहले जो OnePlus 11 smartphone है इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये है OnePlus 11 का बॉक्स पैक। ये भी एक 5G smartphone है। तो इस बॉक्स के अंदर ये ब्लैक सिलिकॉन केस है, रेड क्लब कार्ड, कुछ बुकलेट्स, सिम ट्रे इजेक्टर पिन। ये है handset titan black colour variant. Box में 100 वाट का सुपर वूक चार्जर दिया हुआ है, एक्सट्रीम फास्ट चार्ज कर पाएगा। और ये केबल है USB to type C. Design की अगर बात करें तो अगर हम इसे जो प्रीवियस OnePlus के स्मार्टफोन्स हैं उनके साथ में कंपैरिजन करें तो डिज़ाइन में ज़्यादा अंतर नहीं है। खास करके जो OnePlus 11 है इसमें जो कैमरे का मॉड्यूल है इसे एक अलग शेप दिया हुआ है। और इनकेस अगर आप ये OnePlus 10 Pro 5G use कर रहे हैं तो मे बी शायद आप ये जो OnePlus 11 है इसके लिए नहीं जाना चाहेंगे क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये जो OnePlus 10 Pro 5G है और ये जो OnePlus 11 5G है दोनों में अंतर क्या है, चलिए फटाफट चेक करते हैं। ये देखिए, ये है 11 5G और ये है 10 Pro 5G। और जो मेजर डिफरेंस है वो है प्रोसेसर का Snapdragon 8 Gen 2 versus Snapdragon 8 Gen 1। Battery capacity same है, मेमोरी थोड़ा सा ज़्यादा आपको मिलता है यहाँ पर। फ्रंट कैमरे का जो रेजोल्यूशन है ये कम हो चुका है 11 5G पर। जो रियर कैमरे का कॉम्बिनेशन है ये थोड़ा बहुत चेंज हो चुका है। स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 ये एक पावरफुल चिपसेट है और ये है गीक बेंच 5 स्कोर और 595 Mbps का डाउनलोड स्पीड मुझे मिला हुआ है 5G networks पर। ये जो प्रोसेसर है काफ़ी पावरफुल है और आप इस पर इस प्रकार के हाई एंड गेम्स डेफिनेटली खेल पाएंगे। ये जो OnePlus के स्मार्टफोन्स होते हैं इनका जो UI है प्लस जो यूज़र एक्सपीरियंस है, हैंड फील जो है, ये काफ़ी अलग होता है दूसरे स्मार्टफोन्स के कंपैरिजन में। इसकी एक तो बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है, हैंड फील भी काफ़ी अच्छा है। जो डिस्प्ले है ये थोड़ा सा कर्व हो जाता है साइड्स में। डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है, धूप में काफ़ी बढ़िया तरीके से विजिबल है और जो बिल्ट इन स्पीकर दिया हुआ है इसकी क्वालिटी भी अमेजिंग लेवल की है। माइक्रोफोन भी काफ़ी अच्छा है। एक बार आपने OnePlus के स्मार्टफोन्स यूज़ किया होगा तो उसकी आपको आदत पड़ जाती है और जो अगला स्मार्टफोन है जब कभी आप खरीदेंगे वो ज़्यादा करके चांसेस है कि वो OnePlus का ही होगा। और OnePlus के जो स्मार्टफोन्स होते हैं इनकी एक और खासियत है, ये जो स्लाइडर बटन आप देख रहे हैं ये इन स्मार्टफोन्स की यूनिक चीज़ है। वैसे बीच में कुछ स्मार्टफोन्स पर OnePlus ने ये देना बंद कर दिया था, लेकिन अब ये जो फीचर है फिर से आ गया है। यूज़फुल फीचर है जिसे यूज़ करके आप इमीडिएटली जो फ़ोन नोटिफिकेशंस है उन्हें चेंज कर सकते हैं। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है जो कि काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है और हैप्टिक फीडबैक भी ये जो OnePlus के स्मार्टफोन्स होते हैं खास करके जो प्रीमियम लेवल के हैं इनका अमेजिंग होता है। कैमरा क्वालिटी की अगर बात करें तो ये कुछ शॉट्स मैंने शूट किया हुआ है। वैसे कैमरा क्वालिटी एक्सीलेंट लेवल की है और इसमें third generation Hasselblad camera use किया गया है। मैंने इससे जो पोर्ट्रेट शॉट शूट किया हुआ है काफ़ी इंप्रेसिव आया है। सेल्फी तो काफ़ी बढ़िया शूट करता है ये देखिए, और जो पोर्ट्रेट शॉट्स है ये भी मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगे। D लेवल के कह सकते हैं। ये देखिए, ये कुछ शॉट्स अमेजिंग। ये कुछ और शॉट्स हैं जो कि मैंने जो पोर्ट्रेट मोड है इसमें अलग अलग ऑप्शंस अवेलेबल हैं, फिल्टर ऑप्शंस उन्हें यूज़ करके शूट किया हुआ है। लुक एंड फील ये चेंज करता है। ये एक और पोर्ट्रेट शॉट है जो कि मैंने इंडोर शूट किया हुआ है। ये है लॉन्ग शॉट्स, यहाँ पर भी मैंने अलग अलग फिल्टर ऑप्शंस यूज़ किया है। लुक एंड फील काफ़ी हद तक चेंज करता है। लो लाइट शॉट्स भी काफ़ी इंप्रेसिव है। और ये देखिए, ये है वाइड एंगल मोड में, ये भी काफ़ी इंप्रेसिव है। ये कुछ और लो लाइट शॉट्स हैं, अच्छा है, नॉट बैड। एक दो सिचुएशंस में ये जो कैमरा है इसने अजीब सा आउटपुट मुझे दिया है, खास करके इन शॉट्स की तरफ अगर आप ध्यान दें, जो सन है इसके ऊपर एक रिंग सा फॉर्म हो चुका है, तो ये थोड़ा सा मुझे अजीब लगा क्योंकि मेरे पास दूसरे स्मार्टफोन्स भी थे, उनमें ऐसा इशू मैंने फेस नहीं किया है। तो कुछ शॉट्स इस प्रकार के, इनमें अजीब सा रिजल्ट्स आपको देखने को मिल सकता है। और वीडियो में आपको अल्ट्रा स्टेडी प्रो मोड मिलता है जो कि स्मूथ फुटेजेस शूट करके दे सकता है। ये है सैम्पल। तो इसकी कैमरा क्वालिटी एक्सीलेंट लेवल की है, लेकिन एक सिचुएशन में मुझे जो आउटपुट है ये इतना इम्प्रेसिव नहीं लगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, आपको up to one and half to two days का बैटरी लाइफ मिल सकता है। प्लस हंड्रेड वाट का चार्जर दिया हुआ है बॉक्स में, जो कि ट्वेंटी फाइव मिनट्स में फुल चार्ज हंड्रेड परसेंट कर सकता है। तो ये जो OnePlus ten Pro five G है, इसके कंपैरिजन में ये जो OnePlus 11 5G है ये बेहतर ऑप्शन है। कुछ एडवांस्ड फीचर्स के साथ में आता है और ऑफकोर्स इसका जो परफॉर्मेंस है इसके कंपैरिजन में आपको बेहतर मिलने वाला है। लेकिन अगर आपने ये जो OnePlus 10 Pro already ख़रीदा हुआ है तो मे बी शायद हो सकता है कि आप इसके लिए जाना ना चाहे, क्योंकि जो डिफरेंस है वो इतना ज़्यादा नहीं है। और वैसे भी ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री है इसमें काफ़ी लोग जो हैं ये नया स्मार्टफोन नहीं खरीदने वाले हैं, या जो खरीदने वाले हैं वो सोच समझ कर खरीदने वाले हैं। और ऐसे जो यूज़र्स हैं ये ज़्यादा करके ऐसे स्मार्टफोन्स के लिए जाना चाहेंगे जिनमें ज़्यादा नया फीचर्स है।